दोस्तों धन्य धान्य सुख संपधा के लिए दिवाली के कुछ सरल तोटके आप अपना सकते हैं तिपावली धन दावलत और शुभासिस पाने का सबसे सुभ और उपयुक्त आसर है इन दिनों कुछ तोटके करने से साल भर धन्य धान हमेशा भरा रहता है आईए जानते हैं कुछ तोटको के बारे में लच्मी जी की पूजन में गन्ना, कमल पूस्प, कमल गटे, नाग के सर, आवला, खीर का प्रियोक धन प्राप्ति के मार्ग को प्रसस्त करता है दिपावली के दिन किसी युवा सुहागन इस्त्री को घर पर भोजन मिश्ठान करवा कर लाल वस्त्र भेट करें इससे धन की वाधाएं दूर होती है, भाग्योदा नहीं हो रहा है तो लच्मी जी को चैने की दाल चढ़ा कर बाद में पीपल के ब्रिच में चढ़ा दें ध्यान रहे दाल कच्ची होनी चाहिए, अच्छे काम काज में आए दिन लोगों की नजरे लगती रहती है तो रात्र में कारे अस्थल पर एक फिटकरी का बड़ा डला लेकर उतारें तथा चौराहे पर फेग दें, कारे की बाधाएं हमेशा के लिए दूर होंगी लच्मी जी के चितर पर कमल गट्टे की माला हमेशा चढ़ी रहने दें दिपावली पर गन्य के रस के द्वारा या दूद के द्वारा या सहथ के द्वारा प्रुद्रा विसेख करवाएं वर्स भर धन की प्राप्ती होती रहेगी अपंग गरीब अनात्र व्यक्तियों को गोजन वश्त्र दान करें लच्मी जी की किरपा बनी रहेगी किसी वट व्रिच के नीचे का कोई भी पौधा निमंतरन दे कर लाएं वट का ही हो तो ज़्यादा अच्छा है घर में गमले में लगा दें उसकी व्रिध्धी के साथ साथ धन व्रिध्धी होती रहेगी दोस्तों यह कुछ थें दिपावली के आसान टोटके इने करें और वर्स भर शुक्ष सम्रिध्धी से बने रहें ऐसे ही रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद